हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आपका एग्जाम गुरु में। आज हम चर्चा करेंगे नोबेल पुरस्कार 2017 पे। दोस्तों, मैंने नोबेल पुरस्कार 2017 को इतने सरल रूप में प्रस्तुत किया है इस वीडियो में कि आपको एक बार वीडियो देखने पे पूरा का पूरा नोबेल पुरस्कार याद हो जाएगा। और इसमें मैंने ये भी बताया है कि नोबेल पुरस्कार क्यों दिया जाता है, किन क्षेत्रों में दिया जाता है। तो पूरे तथ्यों को जानने के लिए पूरा वीडियो ध्यान से देखिए। उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप वीडियो को लाइक करते हैं इससे मुझे ताकत मिलती है मैं और अच्छा वीडियो बनाने की और और जल्दी जल्दी वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो आइए हम जानते हैं नोबेल पुरस्कार क्या है। ये पुरस्कार 1901 से नोबेल फाउंडेशन द्वारा स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है। दुनिया के सर्वोच्च सम्मान नोबेल पुरस्कार हर साल चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, साहित्य और शांति के साथ साथ अर्थशास्त्र के क्षेत्र में अहम योगदान के लिए दिया जाता है। आप अल्फ्रेड नोबेल का चित्र भी देख सकते हैं और अल्फ्रेड नोबेल जो है ये डायनामाइट की खोज के लिए जाने जाते हैं, बहुत ही महान वैज्ञानिक थे ये। यह पुरस्कार केवल जीवित लोगों को ही दिया जा सकता है। देखिए, जो भारत रत्न होता है इंडिया में वो मृत लोगों को भी दे दिया जाता है, इसलिए लोग कंफ्यूज होकर नोबेल पुरस्कार में भी जो है मृत पे ट्रिक कर देते हैं। तो एक चीज़ याद रखिएगा परीक्षा में आप कि नोबेल प्राइज़ जो है केवल और केवल जीवित व्यक्तियों को ही दिया जाता है, और वो भी चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, साहित्य, शांति या अर्थशास्त्र में अहम योगदान के लिए दिया जाता है। ठीक है, तो ये छह विषय हैं, केवल इन क्षेत्रों में ही नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। और सभी विजेताओं को 10 दिसंबर को अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर स्वीडन में सम्मानित किया जाता है। ठीक है, अब हम देखते हैं नोबेल फाउंडेशन क्या है जो नोबेल पुरस्कार का वितरण करती है। तो नोबेल फाउंडेशन की स्थापना 29 जून 1900 को हुई। ठीक है, और इसका उद्देश्य नोबेल पुरस्कारों का आर्थिक रूप से संचालन करना है। अगला पॉइंट है, नोबेल फाउंडेशन में पाँच लोगों की टीम है जिसका मुखिया स्वीडन की किंग ऑफ काउंसिल द्वारा तय किया जाता है। ठीक है, तो जो नोबेल फाउंडेशन है इसमें पाँच लोगों की टीम होती है और जिनमें से एक जो होता है इसका हेड होता है, और उस हेड की नियुक्ति जो है स्वीडन की किंग ऑफ काउंसिल द्वारा तय किया जाता है। बाकी के जो चार मेंबर हैं वो वितरक संस्थान के न्यासी यानी ट्रस्टियों द्वारा तय किए जाते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। स्टॉकहोम में नोबेल पुरस्कार सम्मान समारोह का मुख्य आकर्षण यह होता है कि सम्मान सब प्राप्त व्यक्ति स्वीडन के राजा के हाथों पुरस्कार प्राप्त करता है। ठीक है, तो ये पुरस्कार जो है नोबेल पुरस्कार ये स्टॉकहोम में वितरित किया जाता है। इसका सम्मान समारोह जो है वो स्टॉकहोम में आयोजित होता है और नोबेल प्राइज़ स्वीडन के राजा के हाथों वितरित होता है।
पुरस्कार के लिए बनी समिति और चयनकर्ता हर साल अक्टूबर में नोबेल पुरस्कार विजेताओं की घोषणा करते हैं, लेकिन पुरस्कारों का वितरण अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि 10 दिसंबर को की जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा आप कि जो NOBEL PRIZE है इसकी घोषणा अक्टूबर में होती है, ठीक है। आपने देखा होगा अभी हाल ही में न्यूज़पेपर में अक्टूबर में लाइन से जो है NOBEL PRIZE की घोषणा जो है की की गई, ठीक है। लेकिन अब जो है NOBEL PRIZE जो है इनको 10 दिसंबर को दिया जाएगा, मतलब घोषणा अक्टूबर में होगी और इनको जो है वितरण वितरित किया जाएगा पुरस्कार 10 दिसंबर को। और टोटल जो है नोबेल पुरस्कार छः क्षेत्रों में दिया जाता है। एक बार फिर देख लें वो छह क्षेत्र कौन कौन से हैं। तो पहला है शांति, दूसरा साहित्य, तीसरा भौतिक शास्त्र, चौथा है रसायन शास्त्र, पांचवा है चिकित्सा और छठवां अर्थशास्त्र। देखिए इसको मैंने एक अलग चार्ट क्यों बनाया, क्योंकि EXAM में पूछता है कि नोबेल पुरस्कार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में नहीं दिया जाता है या दिया जाता है। तो आप ये छह नाम याद रखिएगा, शांति, साहित्य, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, चिकित्सा और अर्थशास्त्र। केवल और केवल इन छह क्षेत्रों में NOBEL PRIZE दिया जाता है। सबसे पहले हम देखते हैं चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार किसको दिया गया। तो चिकित्सा के नोबेल नोबेल पुरस्कार 2017 की घोषणा 2 अक्टूबर 2017 को हुई और इसके विनर हैं Jeffrey C Hall, Michael Rosbash तथा माइकल डब्ल्यू यंग। तो ये इन तीनों इसके विजेता हैं और इनका योगदान देखते हैं क्या है। मानव शरीर की आंतरिक जैविक घड़ी विषय पर किए गए महत्वपूर्ण शोध के लिए इनको चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो देखिए ये चार पॉइंट बहुत पूछते हैं, इसलिए मैंने इनको पॉइंट वाइज कर दिया है ताकि आप आसानी से इनको याद कर सकें कि घोषणा कब हुई और विजेता कौन है और योगदान इनका क्या था और ये किस देश के थे। तो ये चारों पॉइंट आपको जो है इसका स्क्रीनशॉट लेते रहें। अगला है भौतिकी नोबेल पुरस्कार 2017। तो इसकी घोषणा 2 अक्टूबर 2017 को की गई। इसके विनर कौन कौन है देखते हैं, राइनर वाइस, वेरी वेरिस और कीप थोर्न। तो ये तीनों जो हैं भौतिकी नोबेल पुरस्कार 2017 के विजेता हैं। अब इनका योगदान यानी कंट्रीब्यूशन देखते हैं। गुरुत्वीय तरंगों की खोज, इन्होंने जो है गुरुत्वीय तरंगों की खोज की, इसलिए इनको भौतिकी का नोबेल पुरस्कार 2017 दिया गया और ये अमेरिकी वैज्ञानिक हैं, ठीक है। तो देश याद रखिएगा, योगदान याद रखिएगा, वैज्ञानिकों का नाम याद रखिएगा और घोषणा की तिथि याद रखिएगा।
अगला है नोबेल शांति पुरस्कार 2017। तो नोबेल शांति पुरस्कार 2017 की घोषणा 2 अक्टूबर 2017 को की गई। इसके विनर हैं एंटी न्यूक्लियर अभियान चलाने वाली संस्था आई सी ए एन, यानी कि international campaign to abolish nuclear weapons, ठीक है। तो इनको जो है 2017 का नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया। और इनका योगदान क्या है? दुनिया में परमाणु हथियारों के इस्तेमाल के बाद भयावह परिस्थितियों से अवगत कराने के लिए उस, उनके प्रयासों की वजह से इनको ये पुरस्कार दिया गया, ठीक है। और ये संस्था जो है वो मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया की है, ठीक है। तो 2017 का नोबेल पुरस्कार जो है आई सी ए एन को दिया गया, ठीक है। और ये संस्था मेलबोर्न की है, मेलबोर्न जो है ऑस्ट्रेलिया में है। अगला है रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार 2017। तो इसकी घोषणा 4 अक्टूबर 2017 को ही। इसके विजेता हैं जैक्स ड्यूबचित और जोएचिम फ्रैंक और रिचर्ड हेंडरसन। तो ये तीनों जो हैं रसायन विज्ञान के नोबेल पुरस्कार 2017 के विजेता हैं। अब इनका कंट्रीब्यूशन यानी योगदान देखते हैं। बायोमॉलिक्यूल्स के सॉल्यूशन के उच्च संकल्प संरचना के निर्धारण के लिए क्रायो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी विकसित किया इन्होंने, ठीक है। तो इन्होंने जो है बायोमॉलिक्यूल्स के सॉल्यूशन के उच्च संकल्प संरचना के निर्धारण के लिए क्रायो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी विकसित किया है। और ये तीनों जो है यूएसए यानी अमेरिका के वैज्ञानिक हैं, ठीक है। तो उनको इनका नाम याद रखिएगा, इसका भी स्क्रीनशॉट अभी ले लें। अब देखते हैं साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2017 किसको मिला। तो इसकी घोषणा 5 अक्टूबर 2017 को ही। इसके विजेता यानी विनर हैं काजुओ इशिगुरो, ठीक है। कितना अच्छा नाम है काजू, तो आप याद रखिएगा। साहित्य की बात की जाए तो काजू याद रखिएगा, ठीक है। अब इनका योगदान देखते हैं। इन्होंने शानदार भावनात्मक उपन्यासों से दुनिया से अवास्तविक संबंधों के नीचे की खाई को उजागर किया, ठीक है। और ये जो है जापानी मूल के ब्रिटिश राइटर हैं, लेखक हैं, ठीक है। इनको साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2017 दिया गया। किनको? काजुओ इशिगुरो को। अगला है अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2017। इसकी घोषणा 9 अक्टूबर 2017 को हुई। इसके विजेता यानी विनर हैं रिचर्ड एच थेलर। और इनका योगदान यानी कंट्रीब्यूशन है बिहेवियरल इकोनॉमिक्स में उनके योगदान के लिए इनको अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2017 दिया गया। और ये अमेरिकी वैज्ञानिक है, ठीक है। तो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार रिचर्ड एच थेलर को दिया गया है, ठीक है। किस लिए? बिहेवियरल इकोनॉमिक्स में उनके योगदान के लिए। और ये अमेरिकी वैज्ञानिक हैं, इतनी तथ्य याद रखिएगा।
तो नोबेल पुरस्कार 2017 ख़त्म होता है यहीं पे। दोस्तों, अगला वीडियो आप देखना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि मुझे एनर्जी मिले वीडियो बनाने की। Thank you.